कि इस फार्म में हमने स्टूटिट आईडी स्टूटिट नेम के दू लें और कुछ बटन डाले एड एड़िट अबडेट डिलीट के एड़िट्र या अबडेट के एक बटन डाला है एक बटन डाला है डिलीट कर बटन डाला है चि Libby और एक data grid view उठागे हमने यहां से लैप से डाला है grid view की data source हमने क्या सेट की है student binding data source हमने एक data source बनाई है और उसमें से हमने दो column select है student ID और student name को हमने select कर दिया ठीक है अब हमने grid view पे एक event लगाया कि जैसे ही grid view के mouse पे क्लिको grid view के row header mouse क्लिको तो हम जहे grid view में जो भी raw selected raw में से cell number 0 उठाया उसकी value उठाया और two string कर जैसी तरीके से selected raw में से cell number 1 उठाया लिया यहने कि जो grid view है इसके इस वाले cell की value उठाया ली और इस वाले cell की value उठाया ली student ID और student name मिल गया हमने इसको text box में set कर आ दिया जब मैं इसको run करूंगा और जैसे ही इस पे क्लिक होगा तो text box में यह भरावा आ जाएगा ठीक है अब add के button पर मैंने क्या किया text box में जो value है वो ठाली ID और name उठालिया SQL connection मनाया मैंने एक और connection मनाते वे मैंने insert करा दिया insert into student student ID name पूरी चला दिया हमने database के उपर और command के parameters इसके पार मैंने स्पैसिपाई किये जब कोरी चल गई तो उसके बाद मैंने student adapter को फिल करा दिया ताके जो है यहां पर record अप्डेट हो जाए तो जैसे को record यहां पर insert होता है record no.3 मिसाल के तौपक सलीम insert होता है तो message भी आजए student has been added और यह refresh हो जाए तो यह refresh करने के लिए मैंने student adapter को दुबारा से फिल करा दिया यही का मैंने update के लिए किया command query चलाई है command object बनाया है जिसमें query specify किये parameters specify किये और update का parameter जो है मैंने दे दिया कि student को update करना है name जो है change कर देना है जहां पर यह idea हो तो student की idea जो भी होगी उसके साब से name change हो जाएगा और change होने के बाद मैंने adapter को फिल करा दिया जो है जैसे ही change हो तो message भी आ जाए record update होगी है और यहां पर भी change हो जाए यही काम मैंने delete पे कराया है delete पे मैंने क्या query लगाई है delete from student where student id is equal to id अभी id कहां से आएगी यह id जो है अलग से एक parameter होगा जो मैं यहां पर specify कह रहा हूँ add with value करके id के against मैंने जो text box में id पढ़ी है जो इस text box में id पढ़ी है यह id जो है इस id पे जो भी record पढ़ा होगा database के अंदर वो delete करवा दिया आखर मैं message दिखा दिया और refresh करा दिया जो मेरा grid view है उसको मैंने refresh करा दिया तो इस तरीके से जो है हमने data grid view की demonstration देखी add, update, delete हमने किस तरीके से apply कि grid view के अंदर हमने वो देखा हमने जो है कुछ fields दे ली जैसे ही grid view उपे click होता है यहां पर हमने एक event capture किया हुए जैसे grid view उपे click होता है यहां का record उटके यहां पे show हो जाएगा पर यहां से अगर आप चाहो तो इसको update कर सकते हो update करना बहुत असान है update होते के साथ यह नीचे refresh भी हो रहा है update करना बहुत असान है update करने का code मैंने आपको दिखाया query है update की database पर चलेगी update कर दो उस student को जिसकी ID जो है आपकी ID तो primary की ID चैंज कर दो उस ID के अगेंस जो भी name होगा उस name को change कर दो ID के अगेंस नेम change कर दो student name जह है add the rate name कर दो जहां पर डेटबेस में अपडेट करते होते हैं, अपडेट करने के बाद हमने जहें, टेबल एड़ाप्टर को फिल कर आ दिया, ताके रिकॉर्ड रिफ्रेश हो जाए, यही काम हमने एड में किया है, इंसर्ट इंटु स्टूडेंट, स्टूडेंट आईड, स्टूडेंट नेम, यह स्टूडेंट डेवल एड़ाप्टर को मैंने फिल करा दिया, ताके रिकॉर्ड रिफेश हो जाए, तो, यह हमारा छोटी सी डिमोसेशन ती डेटा ग्रेट भी होगी, यह मैंने अपडेट कर दिया है, आपके VLE के उपर इसको आप लोग देख लिएगा, त्यूरी के अलग है, और लैप के अलग है, ठीक है जनाब, आज आखरी क्लास है, पॉइट्शिंस ले लेते हैं, जी उसामा, जी अलग है, तो हमारे लैप, मैं लैप और त्यूरी दोने में हूं, तो हमारे तो एकी प्रोजेक्ट होगा, ना, ना, अलग अलग है, दोनों के अलग अलग है, जी अलग अलग है, जी तहा, तलहा, सेटिब्यूशन सेवंटी मार्क्स, सेशनल सीपी, और थरडी माक्स स्टेटिया कि उग इसले इक्जाम ना, कि यहां पर क्लास एंड करते है इवा कोई क्वेस्टिन है आपका प्रोजेक्ट के कितने बरे सर प्रोजेक्ट के जह झाल